हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Infosys लिमिटेड के बारे में। Infosys लिमिटेड को खरीदने का टाइम आ चुका है, ऐसा यहाँ पे मैं नहीं बोल रहा हूँ, दो ब्रोकिंग फर्म बोलते हुए नजर आ रहे हैं, साथ के साथ एक अच्छे खासे टारगेट यहाँ पे देते हुए नजर आ रहे हैं। मोतीलाल ओसवाल की तरफ से बड़े टारगेट्स हैं और साथ के साथ एक और ब्रोकिंग फर्म है, उन्होंने भी यहाँ पे एक अच्छे खासे टारगेट Infosys के दिए हैं और बोला है जितना जल्दी हो सके Infosys को आप खरीद लो। तो यहाँ पे इसी के बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं। साथ के साथ आप मेरा प्राइवेट Telegram channel तो ज्वाइन कर ही सकते हो, जिसमें with in the market hours मैं आपको कुछ ना कुछ शेयर करता रहता हूँ जो कि आपके साथ काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है आपकी ट्रेडिंग जर्नी में, आपकी इन्वेस्टिंग जर्नी में। मॉर्निंग में ही मैं आपको अपडेट दे देता हूँ मार्केट से रिलेटेड, साथ के साथ फिर मैं आपको यहाँ पे इंट्राडे कॉल्स या फिर 15 डेज, 1 मंथ, 6 मंथ, 3 मंथ्स की कॉल्स भी शेयर कर देता हूँ। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराई हुई है, जाके आप वहाँ से देख सकते हो। अब सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे तो जैसा कि अगर आप यहाँ पे देख पाओगे कि जो कल का मार्केट सिनेरियो रहा है वो आपको एट पार जैसी सिचुएशन के साथ क्लोजिंग होते हुए नजर आई है, यानी कि जो वीकली क्लोजिंग हुई है वो एक टाइप से हम बोल सकते हैं पॉजिटिव डायरेक्शन में हुई है। Sensex 89 points, Nifty 50 15 points, Nifty bank में अच्छी तेजी 165 पॉइंट्स और निफ्टी मिड कैप में 67 पॉइंट्स की तेजी देखने को मिली। तो वहीं फ्राइडे को अगर आप देखोगे Manappuram finance, Tata communication, Interglobe aviation, ICICI Prudential जैसे शेयर्स अच्छी तेजी दिखाते हुए नजर आए थे। तो वहीं Balkrishna industries, GAIL, CG consumer और बलरामपुर चीनी साढ़े तीन परसेंट से लेकर सात परसेंट की गिरावट दिखाते हुए नजर आए थे। तो ये तो मैंने आपको एक जस्ट ओवरव्यू दे दिया मार्केट का। अब हम देख लेते हैं कि Infosys के क्या सिनेरियोज रहे थे। Infosys में अगर आप देखोगे एक परसेंट का अच्छा खासा उछाल देखने को मिला था। 1617 के आसपास की क्लोजिंग Infosys कल के टाइम देते हुए नजर आया और सत्रह रुपए का मूवमेंट एक दिन के अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिला है। यानी कि अब शॉर्ट टर्म के हिसाब से तो शेयर में एक अच्छा खासा बुलिश मूवमेंट बन चुका है और उसी से रिलेटेड मैं आपको यहाँ पे जो टारगेट्स भी निकल के आ रहे हैं वो भी मैं शेयर करने वाला हूँ। तो वहीं अगर हम बात करें पिछले पाँच दिनों में करीबन साढ़े चार परसेंट के आसपास का अपसाइड मूवमेंट आ चुका है, करीबन सत्तर रुपये से ज़्यादा का मूवमेंट पिछले पाँच दिनों के अंदर अंदर देखने को मिल गया है। यानी कि IT में अब रिकवरी स्टार्ट हो चुकी है। जैसे कि मैंने आपको विप्रो की वीडियोस भी बताई थी, जिसमें भी अगर आप देखोगे तो विप्रो जैसे स्टॉक भी अब रिकवरी फेज में आ चुके हैं। तो Infosys भी ऑलरेडी यहाँ पे एक अच्छी खासी रिकवरी दिखाते हुए नजर आ रहा है। पिछला एक महीना भी इसके लिए बहुत अच्छा रहा है, करीबन साढ़े आठ परसेंट के आसपास के रिटर्न्स आपको यहाँ पे देखने को मिले हैं। जबकि अगर आप देखोगे तो सिनेरियो पहले बहुत ज़्यादा खराब था, पिछला छः महीने में करीबन छः परसेंट के नेगेटिव रिटर्न। तो वहीं अगर हम देखें वाई टी यानी कि ईयर टू डे जनवरी से लेके अभी तक का सिनेरियो आपको अभी भी नेगेटिव देखने को मिल रहा है, करीबन 15% के नेगेटिव रिटर्न्स, जो कि पिछले कुछ टाइम पहले जब निफ्टी आपको 16,000 से भी नीचे के लेवल पर ट्रेड करते हुए नजर आ रही थी, तो ये जो 15% है वो आपको 30-31% के आसपास के नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे थे। तो ये कुछ सिनेरियोज हैं, ये कुछ रिटर्न्स हैं जो कि माहौल अब सुधरता हुआ नजर आ रहा है। तो Infosys में भी एक अच्छी खासी रिकवरी है। जैसा कि मैंने हमेशा से आपको बताते हुए आया भी हूँ कि कंपनी अगर फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, उसमें अगर गिरावट है, भयंकर गिरावट भी है, रिकवरी भी बहुत तेजी देखने को मिलेगी। इसलिए कभी भी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स में आपको पैनिक नहीं होना है। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, stock radar buy Infosys with a target price of 1720 in 7 to 8 weeks, यानी कि क्षितिज गांधी ने यहाँ पे आपको Infosys को खरीदारी की रिकमेंडेशन दी है, यानी कि आप बाय कर सकते हो। जो शेयर आपको यहाँ पे 1600 के आसपास ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है, करीबन इसमें आपको 100 रुपये का मूवमेंट बहुत ही ईजिली देखने को मिल सकता है। A steep fall from 1800 level has pushed the Infosys back below its 200 days exponential moving average on a daily chart in a recent past. However, the stock managed to hold on to the 100 days EMA. So अगर आप यहाँ पे देखो कि इन्होंने टेक्निकल एनालिसिस के कुछ फैक्टर्स को यहाँ पे कंसीडर करके बताया है कि अब यहाँ पे एक मूवमेंट आ सकता है। 1720 रुपये के टारगेट हैं जो कि आपको बहुत ही जल्दी देखने को मिल सकते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मोतीलाल ओसवाल की तरफ से भी कुछ टारगेट्स निकल के आए हैं। उससे पहले हम यहाँ पे इसका कुछ ओवरव्यू देखें तो फाइनेंशियल ट्रेंड पे अगर आप नज़र डालोगे तो यहाँ पे आपको 2019 से लेकर 2022 तक दोनों ही चीज़ें इंप्रूव होते हुए नजर आई हैं, यानी कि रेवेन्यू और प्रॉफिटेबिलिटी। लेकिन इस बार का जो रिजल्ट आया था उसमें अगर आप देखोगे तो रेवेन्यू तो इंक्रीज हुआ, प्रॉफिटेबिलिटी भी इंक्रीज हुई, लेकिन वो केवल और केवल ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। प्रॉफिटेबिलिटी आपको यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बढ़ती हुई नज़र नहीं आई, तो ये एक दिक्कत की बात नज़र आई। साथ के साथ लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आ गया है, वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। आप यहाँ पे लास्ट में देख ही पा रहे हो जून 2022 यहाँ पे जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है उसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग 13% से ज़्यादा है, अच्छी बात निकल के आती है। म्यूचुअल फंड 15% के आसपास की होल्डिंग्स, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन करीबन 4% के आसपास, एफ आई आईज ने करीबन बत्तीस परसेंट, थर्टी टू परसेंट, देख पा रहे हो आप, 32% के आसपास की होल्डिंग्स हैं, और वहीं रिटेल भी 36% के आसपास, यानी कि हर किसी ने अच्छी खासी होल्डिंग बनाई हुई है। ये बहुत ही डिसेंट शेयर होल्डिंग पैटर्न निकल के आता है।
वहीं अगर हम थोड़ा सा बाइफर्गेशन देखें तो म्यूचुअल फंड हाउसेज ने पिछले चार क्वार्टर से भयंकर खरीदारी करी है, 12.24 से 15% की होल्डिंग्स कर दी हैं। तो आप देख पा रहे हो सितंबर से लेके जून तक में कितनी ज़्यादा होल्डिंग्स को इंक्रीज कर दिया है, यानी कि जो म्यूचुअल फंड हाउसेज हैं वो तो डेफिनेटली Infosys पे बुलिश नजर आते हैं। तो वहीं अगर हम डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो वो भी पिछले चार क्वार्टर से अपनी होल्डिंग्स को बढ़ा रहे हैं, लेकिन बहुत ही माइनर परसेंटेज के साथ। तो वहीं अगर हम एफ आई एस के बारे में बात करें तो उन्होंने अपनी होल्डिंग्स को थोड़ा सा कम किया है इस क्वार्टर में। तो डेफिनेटली अच्छी खासी होल्डिंग्स हैं अभी भी करीबन बत्तीस परसेंट के आसपास, तो वो कहीं से कोई भी दिक्कत नज़र नहीं आती है। मैं आपको मोतीलाल ओसवाल ने क्या टारगेट दिए हैं उस पर लेकर चलता हूँ। चार अगस्त की रिपोर्ट निकल के आती है, टेक्निकल एनालिसिस के हवाले से ये रिपोर्ट है। यहाँ पे आप लास्ट में देखोगे Infosys बाय, यानी कि बाइंग की रिकमेंडेशन है। और अगर आप देखोगे जो टारगेट निकल के आता है सोलह सौ पचास। अब आप बोलोगे सोलह सौ सत्रह तो है ही, सोलह सौ पचास का टारगेट तो इतना कुछ क्या है। तो यहाँ पे आप देखो जब इन्होंने जो टारगेट दिए थे तब इसकी जो प्रीवियस क्लोजिंग थी वो पंद्रह सौ छियासठ की थी, और ये जो टारगेट है नीचे आप देखोगे ड्यूरेशन में टू और थ्री डेज के अंदर अंदर, यानी कि सोलह सौ सत्रह पे आ चुका है। अब आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि जब वीक स्टार्ट होगा मंडे से, तो मंडे और ट्यूसडे में अगर आप देखोगे तो ये टारगेट अचीव हो सकते हैं। तो आप इसको कंसीडर करके चल सकते हो। इंट्राडे अगर आपको करना है तो वो भी आप इसी के अकॉर्डिंग देख सकते हो, अगर आपको मोतीलाल ओसवाल पर भरोसा है तो। मैं आपको यही बोलता हूँ हमेशा से, आंख बंद करके भरोसा किसी भी ब्रोकिंग हाउस पर मत करो, अपनी रिसर्च करो, अपनी एनालिसिस करो और फिर यहाँ से आप रेफरेंस ले सकते हो, तो ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है। तो मैंने आपको सारी चीज़ें Infosys के बारे में बता दी हैं। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।